कि आदमी धिनर में पत्ण कर सकता है मदलब तीस बार संबुख हो सकता है उसका प्था नहीं चयों कि आदिक स्थिक स्थीक है कि बहुत हो सकता है कोत्व कोई विए दिन में वह chant बार कर सकता है जैसे ईसे उमर बढ़ते गथी देग्फरेक्टरी पिरेड है ज़ाटा है में 15-20 साल 15-15 साल ही जो उमर है इसमें दिन में 50 बार करना तो एकदम नॉर्मल है बतलब शादी होने के बाद में जब हनीमून को जाते हैं लोग तो हनीमून को इतले जाते हैं कि दोनों को एकांत मिले और उसमें यह उनका सिक सटिस्फेक्शन पूरा हो जाए एक दूसरे को समझे जाने पहचाने तो कितने भी आए दवा लेते हैं और लूब्रिकेशन बराबर रखते हैं तो 30 बार भी कर सकता है क्यों कि एदि 30 बार आप करते गए तो क्या होंगा कि घर्षण वार बार भार भार घर्षण करने के बात में हो सकता है कि वहां जखम हो जाएगी वार क्ष़ां इंजेक्शन लेते हों कितने भी कर सकते में बोने में यह डोने में और दूनिया में अमेरिका इंगलन यह अपरतुर बदया नियुके to और इसका मतलब हप्ते में एक बार अप्रॉक्सिमेटली थैंकि वरी मच्छु। सेख समस्याओं के बारे में मेरे काफी सारे वीडियो जैंग उसका आमने एक आनलाइन वीडियो रेकॉर्डिंग करके वर्क्शॉप एक कोर्स बना हुआ है वह कोर्स जो है औलाइन कोर्स उसमें करी करीप साथ वीडियो है और उसमें हीप्नाडिद्म की भी है कि हीप्नाडिद्म के समस्याओं का सम sıकत्वração कांज रूं tahun हो सकता है तो यह आप उनलाइन रिकॉर्डिंग लिवट को ळो है तो यह online recorded course आप हमारे एप से ले सकते हैं उसका description निकिचे दिया ओए link दिवी एप की और वैसे ही आप telegram group से आप जुड़ जाते हैं हमारे whatsapp group से जुड़ जाते हैं या website से तो आपको यह online course के बारे में जानकारी हो जाएगी यह online course करके आपके सभी समस्याओं का समधन हो जाएगा आप निचे दिये नंबर दिये उसके ओपर भी call करके वह online course खरीच सकते हैं इंस्टा मुझा की भी link दी हुए उसमें आप direct payment कर सकते हैं thank you very much अजा मुझा की भी बारे में आपके ओपर जाएगाएगा जाएगी